Hello friends, welcome back to my channel. आज हम इस मिडी ड्रेस को पाँच से छः साल बच्ची के लिए बनाएंगे। ये एक रिक्वेस्टेड vedio है। आपके लिए vedio हेल्पफुल हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब शुरू करते हैं। इस साइज़ में एक मीटर denium fabric लिया है। पहले बैक पार्ट की कटिंग करेंगे, जिसके लिए कपड़े की दो लेयर ली है। यहाँ से आधा इंच सीम अलाउंस का ऐड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम जिप लगाएंगे। इस साइज में लेंथ रखेंगे 24 इंच, जिसमें हाफ इंच शोल्डर से ऐड किया है सीम अलाउंस का। तो यहाँ से साढ़े चौबीस पे निशान लगाया है। और नीचे से कपड़ा फोल्ड करने के लिए मैंने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन रखा है, जिससे अगर हम इसकी लेंथ बाद में बढ़ाना चाहें तो हमारे पास एक्स्ट्रा मार्जिन हो, इसलिए दो इंच रखा है। बेबी का फुल शोल्डर है दस इंच, जिसका हाफ हुआ पाँच इंच। शोल्डर का हाफ आर्म होल की लेंथ लेंगे। हाफ शोल्डर है पाँच इंच, तो यहाँ से भी पाँच इंच पे लगाएंगे। इसे बराबर कर देंगे। मेरे मेज़रमेंट में लूजिंग के साथ बेबी का फुल चेस्ट है चौबीस इंच। मेरे मेज़रमेंट में जो बेबी का साइज़ है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए आप जो यहाँ बॉडी का मेज़रमेंट है उसे अपने बेबी के अकॉर्डिंग ही रखिएगा। तो लूजिंग के साथ मेरे मेज़रमेंट में चौबीस इंच है, जिसका वन फोर्थ हुआ छः inch. Half inch seam allowance का ऐड करेंगे, तो यहाँ से छः इंच पे लगा रहे हैं। यहाँ से हमने साढ़े छः लगाया है। नीचे से दो इंच प्लस कर लेंगे, तो यहाँ से साढ़े आठ इंच इसकी विड्थ रखी है मैंने। अब इस निशान को बिल्कुल यहाँ से मिलाएंगे। यहाँ पे आर्म होल का शेप देंगे। नेक की विड्थ लेंगे ढाई इंच, यहाँ से डेप्थ लेंगे तीन इंच। अब इसमें राउंड शेप कर देंगे। फ्रेंड्स, इस निशान को मैंने नीचे तक बराबर कर दिया है। अब यहाँ से एक इंच पे लगाएंगे। अब इसमें इस तरह से शेप दे देंगे। ये मैंने पाँच से छः साल बच्चे के अकॉर्डिंग कटिंग करी है। अगर आप इसे छः से सात साल या आठ से नौ साल का भी बनाते हैं तो जैसे मैंने मेथड के अकॉर्डिंग कटिंग करी है वैसे ही सेम आप अपने बॉडी मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग इसी मेथड पे कटिंग करेंगे। अब बिल्कुल सेम निशान पे कटिंग कर देंगे। अब आपको सिंगल लेयर लेनी है और इसे सेंटर से फोल्ड करना है। अब इसके ऊपर इस निशान से बाहर के लिए निकालते हुए रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने जो ये वाला आधे इंच का मार्जिन है वो बाहर के लिए निकालते हुए रखा है। अब बिल्कुल इसी के बराबर हम कटिंग करेंगे। प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। कमेंट करके ज़रूर बताएं आपके लिए vedio कितना हेल्पफुल है, जिससे हमें vedio बनाने के लिए काफ़ी हेल्प मिलती है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अब जब हम नीचे से कपड़ा फोल्ड करेंगे तो यहाँ से भी हमने दो इंच लिया है एक्स्ट्रा, तो यहाँ से भी दो इंच पे लगाएंगे निशान। अब यहाँ पे कट लगा लेंगे। अब इसके लेवल से कपड़े को फोल्ड करेंगे। शोल्डर इसमें अटैच कर देंगे। इस खुले साइड पे आपको ओवरलॉक कर लेनी है, फिर आपको कंसील्ड जिप लेनी है और इस जिप को यहाँ से रखेंगे, यहाँ पे एक निशान लगा देंगे और इस निशान से लगभग एक इंच ऊपर के लिए निशान लगाएंगे। अब इसमें यहाँ से सिलाई लगा देंगे इस निशान तक। यहाँ पे सिलाई लॉक करके उतार देनी है। अब इस जिप को उल्टी तरफ से यहाँ पे रखेंगे और इस तरफ से बराबर मिलाएंगे और पहले इधर से इसको अटैच कर देंगे, उसके बाद इसको इधर से बराबर मिलाएंगे और इसे यहाँ से अटैच कर देंगे। जिप कैसे अटैच करते हैं उसके लिए आप मेरी इस वीडियो को देख के सीख सकते हैं। अब आपको क्रॉस पट्टी लेनी है। क्रॉस पट्टी को आपको इधर से रखना है। क्रॉस पट्टी को खींच के नेक लाइन से बराबर मिलाएं। नेक लाइन आपको नहीं खींचनी है, आपको सिर्फ ये वाली पट्टी खींच के बराबर मिलाना है। पूरी नेक लाइन में ये पट्टी लगा लेनी है और दोनों साइड से आधा इंच बाहर के लिए निकाल देनी है। अब इसको इधर फोल्ड कर लेंगे बराबर से, फिर इसको यहाँ तक फोल्ड करेंगे। अब इसे फोल्ड करके इसी वाली सिलाई के ऊपर रखेंगे इस तरह से और किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। ऐसे नेकलाइन फोल्ड कर लेनी है। मैंने स्लीव के लिए organza फैब्रिक लिया है, ये सिर्फ मैंने आधा मीटर लिया है। स्लीव के लिए दो लेयर है जिसे सेंटर से फोल्ड करेंगे। इस साइज़ में स्लीव की लेंथ है छः इंच, जिसमें पाँच इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ से मैंने लेंथ ली है कपड़े की ग्यारह इंच। तीन इंच पे निशान लगा देंगे। यहाँ से पीछे के लिए आर्म होल की लेंथ ली थी हमने पाँच इंच, तो पाँच इंच पे लगाएंगे निशान। और यहाँ से देखिए कपड़े की उतनी ही विड्थ मैंने एक्स्ट्रा ली है। यहाँ से पाँच इंच रखी तो यहाँ से भी पाँच इंच एक्स्ट्रा ली है। अब यहाँ से आर्म होल का शेप देंगे। अब पहले यहाँ से कटिंग कर देंगे, यहाँ पे हल्का सा शेप देंगे, फिर इसमें ऊपर से देखिए गैदर बना देंगे और नीचे से कपड़े को फोल्ड कर लेना है। अब आपको पतली वाली इलास्टिक लेनी है। इसमें साढ़े सात इंच पे एक निशान लगाएंगे।
अब पहले इस इलास्टिक को इसके अंदर डाल देंगे यहाँ से और डालने के बाद हम इस निशान पे कट कर देंगे। ऐसे इसको नीचे से तैयार करना है और इसमें गैदर आपको इस हिसाब से डालनी है कि यहाँ से इसकी आर्म होल के लेंथ के बराबर रहे स्लीव। अब इसके ऊपर रखेंगे इसको और यहाँ से अटैच कर देंगे। दोनों ही स्लीव ऐसे अटैच करनी है। अब इसको साइड से भी अटैच कर देंगे। यहाँ से स्लीव को ऐसे बराबर मिलाएंगे और साइड से इसको अटैच कर देंगे। अब नीचे से कपड़े को फोल्ड कर देंगे। तो हमने इतना मार्जिन लिया है, इसी मार्जिन में कपड़े को फोल्ड करेंगे। अब ये पूरा ड्रेस तैयार है। तो है ना बिल्कुल सेम लुक। अगर आपके लिए वीडियो थोड़े से भी हेल्पफुल होती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करा करिए वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके सब्सक्राइब और लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है आपके रिक्वेस्ट पर वीडियो बनाने के लिए। हम ऐसी वीडियो के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye. Thank you for watching guys.